अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं हूं kamran और आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूअर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का हमारा जो टॉपिक है वो है hemoglobin test. वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं अपना topic hemoglobin test. Dear viewers, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि Hemoglobin है क्या। Hemoglobin दरअसल एक प्रोटीन है जो कि मौजूद होता है रेड ब्लड सेल्स के अंदर, और जो खून का रंग सुर्ख होता है तो वो भी इसी प्रोटीन की वजह से, जो कि कहलाता है Hemoglobin. अभी हम बात करेंगे कि इस Hemoglobin का स्ट्रक्चर क्या है, ये किन चीज़ों से मिलकर बनता है। तो Hemoglobin दो चीज़ों से मिलकर बनता है, जिसे कहते हैं हीम पोर्शन और दूसरे को कहते हैं ग्लोबिन पोर्शन। हीम के पोर्शन में मौजूद होता है आयरन और पोरफायरिन, और जो ग्लोबिन का पोर्शन है तो ये प्रोटीन पोर्शन है जिसमें चार पॉलीपेप्टाइड के चेन्स मौजूद होते हैं, जिसमें से दो चेन जो हैं वो अल्फ़ा के होते हैं और दो चेन जो हैं वो बीटा के चेन होते हैं। तो हीम और ग्लोबिन से मिलकर बनता है ये प्रोटीन Hemoglobin. अभी हम बात करेंगे कि इस Hemoglobin प्रोटीन का फंक्शन क्या है, ये हमारे जिस्म में क्या काम करता है। तो सबसे पहले ये हमारे लंग्स से ऑक्सीजन को लेता है और हमारे जिस्म में तमाम tissues को वो ऑक्सीजन पहुंचाता है। इसके अलावा ये खून को सुर्ख कलर भी मुहैया करता है, जो खून का रंग सुर्ख होता है तो वो भी इसी Hemoglobin प्रोटीन की वजह से होता है। दूसरा ये कि जितने भी tissues हैं हमारे जिस्म में, उससे ये Hemoglobin carbon dioxide को उठाता है, लंग्स में लेकर आता है और फिर लंग्स उसको जिस्म से एक्सक्रीट करता है। और आखिरी नंबर पर जो फंक्शन है तो वो है ये हमारे खून के पीएच को यानी एसिड बेस बैलेंस को भी मुतवाज़ी रखता है, बैलेंस रखता है। अभी हम बात करेंगे कि इस hemoglobin test की तशख़ीसी अहमियत क्या है। तो इस टेस्ट की मदद से हम तशख़ीस कर सकते हैं, पता लगा सकते हैं मुख्तलिफ़ किस्म के एनीमियास का। इस टेस्ट की मदद से हम तशख़ीस कर सकते हैं पोलीसाइथीमिया की। इसके अलावा जिन लोगों में एनीमिया होता है और डॉक्टर उसकी ट्रीटमेंट शुरू कर देता है तो ये टेस्ट ट्रीटमेंट के बाद भी किया जाता है ताकि पता लगाया जा सके कि जो इलाज शुरू हुआ है तो उसका कुछ असर हुआ है या नहीं हुआ। इसके अलावा मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां होती हैं, डिसऑर्डर्स होते हैं जो कि इस Hemoglobin के साथ, इस खून के साथ ताल्लुक़ होता है उन बीमारियों का, तो उसका पता भी हम इस टेस्ट की मदद से लगा सकते हैं। इसके अलावा कुछ मौरूसी ख़राबियाँ होती हैं जो कि Hemoglobin में आ जाती हैं या खून में आ जाती हैं, तो उसका पता भी हम इस टेस्ट की मदद से बहुत आसानी से लगा सकते हैं। अभी हम बात करेंगे कि इस Hemoglobin प्रोटीन का नॉर्मल लेवल क्या होता है खून में। तो मर्दों में इसका नॉर्मल लेवल होता है तेरह से लेकर अठारह ग्राम पर डेसीलीटर तक और ख़वातीन में होता है बारह से लेकर सोलह ग्राम पर डेसीलीटर तक। अभी हम बात करेंगे कि इस टेस्ट के लिए हम खून का नमूना किस बोतल में लेते हैं और किन मशीनों पर यह टेस्ट हम कर सकते हैं।
तो तीन से पाँच एम एल खून का नमूना लिया जाता है ई डी टी ए ट्यूब में और फिर इसको रन किया जाता है या इस टेस्ट का पता लगाया जाता है सैलीज मेथड पर, माइक्रोलेब थ्री हंड्रेड पर या कोई भी ऑटोमेटेड सेल काउंटर जैसी मशीन हो तो उस पर इस टेस्ट को लगाया जाता है और पता लगाया जाता है कि Hemoglobin की वैल्यू क्या है। अभी हम बात करेंगे कि वो कौन सी मेडिकल कंडीशंस हैं जिसकी वजह से खून में जो Hemoglobin प्रोटीन है उसका लेवल बढ़ जाता है। तो वो हालतें हैं polycythaemia vera, heart failure, liver cancer, kidney cancer, shock, renal cyst, dehydration, chronic obstructive pulmonary disease, या वो लोग जो बहुत ज़्यादा ऊंचे जगहों पर रहते हैं, हाई एल्टीट्यूड पर रहते हैं, या वो मरीज़ जो जल जाते हैं, तो ये वो मेडिकल हालतें हैं जिसकी वजह से खून में Hemoglobin प्रोटीन का लेवल बुलंद हो जाता है। अभी उन वजूहात पर बात करेंगे जिसमें खून में Hemoglobin प्रोटीन का लेवल कम हो जाता है। तो वो वजह हैं खून ज़ाया हो जाए किसी भी वजह से, चाहे एक्सीडेंट हो या सर्जरी हो और खून बहुत ज़्यादा ज़ाया हो जाए, आयरन डिफिशेंसी एनीमिया में, विटामिन बी ट्वेल्व डिफिशेंसी में या फोलिक एसिड की कमी वाक़ हो जाए, कोई क्रॉनिक बीमारी हो, गुर्दे काम करना छोड़ दें, बोन मैरो में कोई मसला आ जाए या फिर अगर कोई क्रॉनिक इन्फेक्शन हो, ल्यूकीमिया में, रूमेटिक फीवर में, लिम्फोमा में, प्रेगनेंसी में, स्प्लीनोमेगेली में और हेमोलिटिक डिसऑर्डर्स में जो Hemoglobin प्रोटीन है तो इनका लेवल खून में बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, मेरे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।